हुआ है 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 यह आपके लिए लोग टॉपिक की लॉपर्टेंट रूपर्टेंट प्रॉपर्टेंट जो कि आप जब टॉपिक लगाएंगे तो वहां बहुत ज़बाप काम नहीं चलिए शिरू करते हैं टो हमारी पहली प्रॉपर्टी हे लॉग की वह यह रही समझना इंजै अचा पहले आप समझúa काहा में फयां आपको सहाले है जैसे मैं लिखा दू की पावर 5 तो यह कौन सी फॉर्म है यह पावर फॉर्म है इस पावर फॉर्म को मैं लॉक की फॉर्म में लिखना चाहता हूं तो टू की पावर 5 कितना होता है 32 होता है अगर मैं इस expression को log की form मैं लिखना चाहूं तो मैं कैसे लिखूंगा मैं लिखूंगा log base 2 32 equal to 5 आप समझें log base 2 32 कितना होता है 5 और 2 की power fact कितना होता है 32 यह expression है और कुछ नहीं इसे कहते है exponential form इसे कहते हैं log form तो log क्या है कुछ नेक conversion है किसका exponential form का किसमें log form है राइट चली शुरू करते हैं पहले प्रौपर्टी है एक्षंज रोपार्टी वैसे रोपर्टी नहीं होती है बढेंस गराशने के सब्तों इस Nobody सह्कों को जाएं यह ट्री लॉख 381 यह निकालना है हमें इसका इसा क्या है इसका था-प यह ट्राइकृतह समझे संची है हैं हमें करना क्या है इस लोग को और आना है उसमें एक्षपौनेशल में मतलब फॉर्म घात वाली wrestle तो कैसे करेंगे बहुती सेंपल अगरए लोग को चेंज करना है तो लोक को तो काम ही नहीं है लॉक को काटी दो से वसी दे और इसको आपस में क्या कर दो interchange exchange कर दो एक्षेंज कैसे एक्स आ गया इधर और 81 चला गया इधर और 81 को मैं क्या लिखता हूं 81 को मैं लिखता हूं 3 की पावर 4 तीन से तीन कट गया एक्स आ गया 4 ठीक है यह रहा आपकी पहली प्रॉपर्टी का नियम तो ऐसे ही आप क्या करोगे आप लॉक को दूसरे फॉर्म में change करोगे चलिए चलिए तो यह रहा आपकी लॉक की पहली प्रॉपर्टी समझना कैसे है लॉक फोर दो यहां कितना उता है जिरो अभी तो आप ने रच लिया बस्तम में समझते हैं कि लॉक बाट्व کا करते हैं लोग वन जिरो होता है करेक्ट मुतर लिखा है तो हम कैसे माने तो इसकी जगा आप मालो एक्स एक्स मतलब आप कुछ भी हो सकता है एक्स दिया तो अभी इससे पहले मैंने आपको एक्षेंज प्रोपर्टी पढ़ाई थी वह लगा दो लोग को काट दो इसको आपस की जगा में क्या रखता हूं अगर मैं एक्स की जगह में क्या रखऊ और आगी जक्ती बखी है तो यह गया पर दिख जब बेस और जो वैल्यू क्या होती है सीम तो आपका आंसर क्या आता है वन आता है चेक करते हैं कैसे क्योंकि तो रटा हुआ है अभी प्रूफ करते हैं तो लोग बेस एंड और एंड बराबर यहां बने हमने एक्स माल लिया अब वही एक्षिन प्रपर्टी लगा दो लोग इसको कर दी एक्षेंज तो एंड की ऊपर क्या आगए एक्स बराबर क्या आगए अब एंड की पावर एक्स आपको एंड लेकर आना है यहां एंड की पावर बताओ क्या है वन है और यहां एन है इसका मतलब एक्स किसके बराबर है एक्स है वन के बराबर हो गई तो एक्स log n कितना होता है log m into n right easy property है आप आराम से इसको proof भी कर सकते हैं कैसे आप n m की जगा n की जगा विल रखके देखें तो आप प्रूफ कर सकते हैं इसको right अब यहां base लगाया नहीं है तो base लगा सकते हो मानलो a base है base a है और base a है ठीक है second देखो अगर plus का हो गया multiply तो माइनस का होना चाहिए divide जी हां क्या हो गया divide हो गया कैसे log m minus log n तो log m divide n जो minus का है न माइनस का पॉन है minus का n तो n आएकर नीचे ठीक है राइट आप उल्टा कर दो m upon n किया कर तो n upon m यह नहीं करना एन माइनस का है तो नीचे आएगा अब मैंने क्या किया है इसको mix करके property बनाए सिंपल देखे लोग m plus log k minus log n log p मतलब प्लस भी है और माइनस भी है तो क्या करोगे आप इसको एक लोग लेको बस बड़ा सा bracket अब देखो n किसका है plus का तो ऊपर k किसका है plus का तो ऊपर n किसका है minus का तो का आएगा यह नीचे kisका है plus का तो का रहेगा उपर ऐससे यह सुल्प कर सकते हैं ओकि देखे अब यह property है जो बच्चों को अच्छी से याद में होती समझ में नहीं होती तो इसकी बड़ी ही शांदर आपने लोक क्या पिर्कार की गाड़ी ये बाइक है ये बाइक ये भीक है के पीछे बैटे अंकल जी और उनकल जी के ऊपर उनके कंदों पर पैर डलके बैटा है एक का था है चिंणु जबड़ा लेती घाड़ी चलने थी फस्क्म स्पीड से हुआ अब क्या हुआ आंगे आगे गाड़ी तो लॉक ने क्या लगा दिया ब्रिक लगा दिया जैसे इसने क्या लगा दिया ब्रिक लगा दिया तो यह N का आगया आगया यह N का आगया आगया जब जी ब्रिक लगाएगा तो N का क्या होगा आगया जाएगा तो यह यह लगाना है तो N का आजाएगा आगया जाएगा और और लॉक बागी पूरा का पूरा ऐसे और अगर यहां बेस लगा हो तो यहां पर भी क्या जाएगा बेस तो इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं अब देखिए प्रॉपर्टी नंबर 6 इसमें क्या है लॉक सेम बेस ए है अभी देखो अभी यह चिन्नो का था इसके उप अब क्या किया अपनने यह चिन्नो गिर के आता हांगे तो इसको क्या किया अपनने इसको ईसका इसके उपर इसए ख no इं?, कि अब यह गिर के बार नइशाई अब अप तो डिन्ने की बात नहीं है अब तुं गाड़ी चला आराम से, इस प्रीच चलने तो 200 की, अब 200 की आप ने आगे कखा जैसे ब्रेकर ाया चिन्लू फूम्स कि कहा गया और इस पर तो गाड़ी के नीचे रीज़ी रागे आगि अहुंद कर अब अगयर चांँ आ गया जो एक आपिशन पर और इस तरीके से यह याद परर के बाता है तो यह था कर लोगम आपने का कहा होता है बापस भी जाता है next property देखो अगली log base a b अब इसको दो तरीके से हम लिख सकते हैं तरीका नंबर पहला अगर मुझे इन दोनों को आपस को अदला बदली करने है वी लिखा है उपर अगर मुझे बी को नीचे लिखना है तो मैं क्या करूंगा मैं इसको और a आगे उपर तो एक तरीका तो लिखने का है एक तरीका इसका और होता है हम इसको लिख सकते हैं कैसे log b upon log a याद करने के लिए वी ऊपर है तो ऊपर a नीचे है तो नीचे और इसमें बेस नहीं होता अगर बेस नहीं होता तो क्या मानते है by default 10 मानते है ठीक है इसको बताए तो अबको अगर मालू कहीं लिखा है log x इसका मतलब यहां बेस लगा है क्या नहीं लगा तो बेस अपन क्या मानते हैं अपन 10 मानते हैं ओके by default तो यह थी आपकी कुछ properties और मान के चलिए इन properties से आपके almost काफी सारे question log के easily solve हो जाएंगे ठीक है thank you